दोस्तों, हमारे G-One online Test को सब्सक्राइब कीजिए, इस लाल बटन को दबाकर साथ में घंटी का आइकन भी दबा दीजिए ताकि आप एक भी नोटिफिकेशन मिस ना कर पाए।
नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका G-One online Test की एक और वीडियो में। दोस्तों आज हम जिस टॉपिक पर बात करने जा रहे हैं वह बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है इंग्लिश का, figures of speech. दोस्तों अगर आप टेन प्लस टू में हैं तो आपके दो नंबर पक्के, और यदि आप किसी कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं, किसी भी टेट या सी टेट की तैयारी कर रहे हैं, तो आपका एक या दो नंबर इसमें से मिल सकता है। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज figures of speech का चैप्टर। तो दोस्तों इसमें पहले हम इसकी डेफिनेशन देख लेते हैं, figures of speech होता क्या है। दोस्तों a figure of speech is a departure for the ordinary form of expression और the ordinary course of ideas in order to produce a great effect. दोस्तों अगर हिंदी में देखा जाए, अलंकार का प्रयोग सामान्य विचारों या सामान्य पाठ्यक्रम से अधिक से अधिक प्रभाव उत्पन्न करने के लिए एक प्रस्थान है। या मैं अपने शब्दों में कहूँ दोस्तों कि figures of speech या अलंकार जितना आपने हिंदी में पढ़ रखा होगा, किसी भी पैराग्राफ की सुंदरता को दर्शाने के लिए figures of speech का इस्तेमाल किया जाता है। तो दोस्तों ये कौन-कौन से होते हैं एक बार नज़र डाल लेते हैं। सबसे नंबर वन पर आता है simile, metaphor, hyperbole, oxymoron, personification, apostrophe and onomatopoeia. तो दोस्तों ये अलग-अलग figures of speech होते हैं, सात प्रकार से हम इन्हें पढ़ेंगे और कौन-कौन से होते हैं, कैसे कैसे इनको पहचान सकते हैं। दोस्तों क्वेश्चन क्या बनता है, क्वेश्चन बन जाता है कि आपको एक सेंटेंस दे दिया जाएगा, आपसे पूछ लिया जाएगा कि इसमें कौन सा figures of speech है, या फिर एक डेफिनेशन दे दी जाएगी और आपसे मालूम कर लिया जाएगा कि ये डेफिनेशन किस figures of speech की है। तो दोस्तों कैसे वाक्य बन सकता है, तो हम दोनों ही तरह को लेके चलेंगे, एक इंग्लिश में भी और हिंदी में पढ़ते दोनों तरीके से पढ़ते हुए चलेंगे। तो दोस्तों कहीं जाएगा, पूरा वीडियो देखिए लास्ट, लास्ट तक। और तो शुरू करते हैं दोस्तों। सबसे शुरू में बात करते हैं सिमिली, उपमा अलंकार। तो दोस्तों ये क्या होता है, इसकी पहले डेफिनेशन पढ़ लेते हैं। In a simile there is a comparison between two objects of different kinds that are similar at least in one point. अर्थात कहने का मतलब है जब दो भिन्न भिन्न वस्तुओं की तुलना की जाए और उन दोनों में कम से कम एक विशेषता दोनों में पाई जाए तो उसमें उपमा कहते हैं या उसमें उपमा अलंकार होता है। यानी कि जब दो वस्तुओं की तुलना की जाए और उनमें कम से कम एक गुण मिलता हो तो उसमें उपमा कहते हैं। इसकी पहचान कैसे पड़ेगी अंग्रेजी के सेंटेंस में, इसके अंग्रेजी के सेंटेंस में सो, एज या लाइक वर्ड आएगा। तो दोस्तों एक बात ध्यान रखना है आपको, दोनों वस्तुएँ समान बिल्कुल ना हो। जैसे कि आदमी और आदमी की तुलना सिमिली figures of speech नहीं होगा, केवल कंपैरिजन होगा। जैसे he is as good as Mohan, यानी कि वह मोहन के जैसा है, यानी कि वह यानी कि वह भी व्यक्ति को दर्शा रहा है और मोहन भी एक व्यक्ति है, यानी दोनों एक जैसे हैं। तो यह बिल्कुल भी पूरे का पूरा रूप से दर्शा रहा है, यानी कि वह बिल्कुल वैसा है जैसे मोहन। तो ये एक प्रकार से कंपेरिजन हो गया, इसमें बिल्कुल भी सिमली नहीं होगा। तो दोस्तों ये बात ध्यान रख के चलेंगे कि किसी भी ऐसे व्यक्ति की हम तुलना नहीं करेंगे, सेम टू सेम वालों की तुलना बिल्कुल नहीं करेंगे, तो उससे अलग करेंगे। जैसे कि हम, मैं कुछ एग्जाम्पल दे रहा हूँ, उस एग्जाम्पल से आप समझ जाएंगे। पहला एग्जाम्पल है he fought like a lion, वह शेर की तरह लड़ा, यानी कि ही माने वह, यानी एक एक मनुष्य की तुलना की जा रही है लॉयन से, ठीक है। तो दोस्तों बीच में इसमें लाइक भी दिया हुआ है, वो लाइक से हम पहचान भी पड़ जाएगी, इसमें मैंने ग्रीन कलर से दर्शाया हुआ है। नंबर दो पे देख लेते हैं, his language is sweet like honey, यानी उसकी भाषा को हनी से तुलना की गई है, यानी कि शहद से तुलना की गई है, और बीच में लाइक है तो आप बड़े आसानी से पकड़ पकड़ सकते हैं कि ये सिमली है। नंबर तीन देख लेते हैं, लाइफ लाइक ए ड्रीम, यानी लाइफ जो है, जो जीवन होता है वह एक स्वप्न की तरह है, तो यानी कि जीवन की तुलना सपने से की जा रही है, बीच में लाइक है, तो दोस्तों बड़े आसानी से आप इसको समझ सकते हैं। तो दोस्तों आप समझ गए होंगे सिमली क्या होता है। मैं एक बार और बता दूं, जब दो वस्तुओं की तुलना की जाए और उन दोनों में कम से कम एक विशेषता या एक गुण मिलता हो तो उन्हें सिमली कहते हैं। तो दोस्तों इससे की पहचान जो होती है वह अंग्रेजी के वर्ड एज सो लाइक से कर सकते हैं अंग्रेजी के सेंटेंस में। तो दोस्तों आपने अच्छे से पढ़ लिया होगा दोस्तों, आगे देखते हैं आगे क्या है। आगे बढ़ते हैं मेटाफर। मेटाफर क्या होता है दोस्तों, इसी का मेटा जो हमने मैटर अभी अभी हमने मैटर पढ़ रहे थे, इसी पर हम एक ट्रिक बना लेते हैं मेटाफर, यानी वो वाला मैटर हमने फुर कर दिया मगर अगला वाला मैटर आ गया। अब वो अगला वाला मैटर क्या है अब उसे पढ़ लेते हैं दोस्तों, इसकी डेफिनेशन पढ़ लेते हैं। Metaphor is a figure of speech in which two objects are compared but word like as so are not use. कहने का मतलब यह है दोस्तों कि मेटाफर गुप्त उपमा है जिसमें विभिन्न वस्तुओं की तुलना लाइक सो या एज शब्दों के बिना की जाती है, यानी ऐसा हम तुलना करेंगे उसमें लाइक एज या सो शब्द भी नहीं आएगा और तुलना भी हो जाएगी, यानी कि हम सांप भी मार देंगे और लाठी भी नहीं टूटेगी। तो उसी प्रकार से हम कुछ समझ के चलेंगे। इसके हम एक दो एग्जाम्पल पढ़ेंगे तो हमारी समझ में आ जाएगा। दोस्तों देखते हैं पहला example, the camel is called the ship of desert, यानी जो ऊँट होता है वह रेगिस्तान का जो जहाज कहलाता है। कहने का मतलब यह है कि जो ऊँट होता है वो है रेगिस्तान का जहाज कहलाता है, यानी कि कैमल की ऊँट ऊँट की जो तुलना की जा रही है वे शिप से की जा रही है, और शिप कहाँ का, डेजर्ट का। तो इस प्रकार से इसमें लाइक नहीं आया, ना एज आया, ना सोया, मगर तुलना भी हो गई और इसमें ना लाइक और ना एज का प्रयोग हुआ। दोनों अलग अलग है, कैमल अलग होता है और शिप अलग होता है। ये एक वस्तु होती है और कैमल एक जीव होता है, यानी कि ऊँट एक जीव होता है और शिप एक वस्तु होती है, दोनों अलग अलग है और लाइक का प्रयोग भी नहीं हुआ, यानी कि मेटाफर होगा दोस्तों। अगला एग्जाम्पल देखते हैं, Kalidas is the Shakespeare of India, यानी कालिदास की जो तुलना कर रहे हैं हम शेक्सपियर से कर रहे हैं, और शेक्सपियर जो है वो अब नहीं है, कालिदास भी नहीं है, तो यानी कालिदास की जो हमने तुलना की है वो हमने की है शेक्सपियर से। ठीक है दोस्तों, अगला देख लेते हैं।
Life is a dream, life is a dream यानी कि लाइफ जो है वो स्वप्न की तरह है। दोस्तों हमने पिछली बार पढ़ा था लाइफ लाइक ए ड्रीम, अब लाइफ इज ए ड्रीम यानी कि लाइफ की तुलना ड्रीम से की जा रही है, परंतु लाइफ का इस्तेमाल हमने नहीं किया। तो दोस्तों ये एक और पढ़ लेते हैं इसका example. Rana Pratap was a lion in the battlefield, यानी कि राणा प्रताप युद्ध के मैदान में एक शेर की भांति होते थे या थे, या इस तरह से पढ़ सकते हैं। राणा प्रताप की जो हमने, राणा प्रताप को जो हमने कंपेरिजन किया है वो एक लॉयन से किया है, जो बैटल यानी कि जो युद्ध के मैदान में वो एक शेर की भांति लड़ते थे। तो दोस्तों मेटाफर को आप समझ गए होंगे अच्छे से, यानी कि लाइक और एज का प्रयोग भी नहीं किया और हमने एक प्रकार से इनकी तुलना भी कर दी। बस आपको सिंपल सी ये बात याद रखनी है। आगे देख लेते हैं दोस्तों आगे क्या है। आगे पढ़ते हैं हाइपरबोल। जैसे दोस्तों हाइपरबोल समझ में आ रहा होगा, हाइपरबोल यानी हाई फाई बोलने वाला, तो इस प्रकार से हाइपरबोल होता है। तो भाई इसकी डेफिनेशन पढ़ लेते हैं अंग्रेजी में। Hyperbole is a figure of speech in which things are representing as greater or less, better or worse than they really are. यानी कि कहने का मतलब यह है कि हिंदी में देखा जाए हाइपरबोल में एक बात को बहुत बड़ा चढ़ाकर या घटाकर कहा जाता है जो वास्तव में नहीं होती है, यानी हाइपर बोला जाता है इसमें किसी बात को जो वास्तव में हो नहीं सकती। जैसे कि हम एग्जाम्पल पढ़ेंगे तो हम समझ जाएँगे कि कैसे कौन कौन सी बातें ऐसी होती हैं। She wept oceans of tears, वह इतनी रोई कि उसने समुद्र के आँसू बहा दिए। दोस्तों आप ऐसा थोड़ी ना होता है दोस्तों, कोई इतना थोड़ी रो देगा कि समुद्र का आँसू बहा देगा। तो दोस्तों ये इसमें हाइपरबोल है। आगे देख लेते हैं, river of blood flowed in the battle, यानी कि युद्ध के मैदान में खून की नदियाँ बह गई। इसमें भी बड़ा चढ़ाकर बात की गई है दोस्तों, क्योंकि खून की नदियाँ नहीं बह सकती। आगे देख सकते हैं, the man in the cave had the strength of a thousand elephants, यानी जो गुफा के अंदर आदमी है उसमें सौ हाथियों, सॉरी एक हज़ार हाथियों का बल है। तो दोस्तों ऐसा थोड़ी ना होता है किसी मनुष्य के अंदर एक हज़ार हाथियों का बल हो, तो ये भी बड़ा चढ़ाकर बात कहने वाली बात है। तो दोस्तों आगे देख लेते हैं। तो दोस्तों आगे आ रहा था हमारा ऑक्सीमोरन। ऑक्सीमोरन में क्या होता है दोस्तों, विरोधाभास होता है। इसमें क्या होता है, इसकी पढ़ लेते हैं, इसकी डेफिनेशन पढ़ लेते हैं पहले। Oxymoron is an association of two words of phrase having opposite meaning, यानी कि इसे हिंदी में देखा जाए तो ऑक्सीमोरन वह अलंकार है जिसमें एक ही वस्तु के दो परस्पर विरोधी गुण एक साथ दिखाए जाते हैं, यानी कि एक ही वस्तु के दो विरोधी गुण दिखाए जाएँगे एक ही साथ। दोस्तों हम इसके एग्जाम्पल देखेंगे तो हमारे समझ में आ जाएगा। देखते हैं पहला एग्जाम्पल। पहला एग्जाम्पल है he is idly busy nowadays. तो दोस्तों इसमें मैंने एक, एक रेड रंग, एक रेड कलर से और एक ग्रीन कलर से दिखाया हुआ है, तो दोनों के एक दूसरे के विरोधी है। तो दोस्तों देख होंगे इडली मानो क्या होता है, इडली माना होता है आलसी और बिजी माना होता है, बिजी माना होता है व्यस्त। यानी कि कोई भी व्यक्ति अगर आलसी है तो वो बिजी नहीं हो सकता, अगर वो बिजी है तो वो आलसी नहीं हो सकता, यानी कि एक दूसरे के दोनों गुण विपरीत गुण हैं। अगला देखते हैं, This is an open secret, यानी कि अगर कोई सीक्रेट है तो वह ओपन नहीं हो सकता दोस्तों, अगर कोई ओपन है तो वह सीक्रेट नहीं हो सकता। तो इस प्रकार से दोनों अलग अलग हैं, यानी ओपन खुला हुआ और सीक्रेट यानी कि रहस्य। तो रहस्य कभी भी खुला हुआ नहीं होता, रहस्य जब भी कहलाता है जो कोई चीज़ छुपी होती है वही रहस्य कहलाती है। छुपी और खुली हुई चीज़ कभी उसे हम रहस्य नहीं कह सकते। जो बात छुपी रहती है हमेशा वही हमारा रहस्य बनकर रहती है, और जो खुल जाती है वह रहस्य नहीं रहती। तो आगे देखते हैं दोस्तों एक और, लाइफ is better sweet, यानी लाइफ यानी ज़िंदगी कड़वी और मीठी, कड़वी मीठी है, यानी कि लाइफ के दो गुण हमें दिखा रखे हैं, एक कड़वा और एक मीठा, यानी कि दो गुण हो गए, ये दोनों एक दूसरे के विपरीत हैं, यानी कि दोनों एक दूसरे के ऑपोजिट मान के चलो। हमेशा याद रखो कि एक दूसरे के विलोम होंगे, बिटर स्वीट यानी कड़वी मीठी और ओपन सीक्रेट और कह सकते हैं रहस्य और खुला हुआ, दोनों अलग अलग यानी एक दूसरे के विपरीत हैं। तो दोस्तों इस तरह से आप समझ गए होंगे। अगला देख लेते हैं दोस्तों आगे क्या आता है। आगे आता है पर्सोनिफिकेशन। पर्सोनिफिकेशन जैसा आप समझ रहे होंगे मानवीकरण, यानी कि मानव को दर्शाना, किसी चीज़ को या किसी वस्तु में, निर्जीव वस्तु में मानव को दर्शाना। एक बार हम डेफिनेशन पढ़ लेते हैं इसकी। Personification is a figure of speech is which in an animated object objects और abstract notions are thought of a persons और हैविंग लाइफ, यानी इस तरह से किसी चीज़ को दर्शाना। हिंदी में देख लेते हैं, जब किसी निर्जीव वस्तु या अमूर्त विचार को इस प्रकार वर्णन किया जाए जैसे कि उसमें जीवन हो, तो ऐसे अलंकार को मानवीकरण कहते हैं। यानी कि किसी वस्तु को ऐसा दर्शाना जैसे उसमें जीवन हो, तो उसमें पर्सोनिफिकेशन माना जाएगा। तो दोस्तों भाई कौन कौन से होते हैं, अगर हम एक दो एक दो एग्जाम्पल देखें तो हमारे एकदम हमारी समझ में आ जाएगा। पहला एग्जाम्पल देखते हैं, I am the daughter of earth and water, यानी कि इसमें एक लड़की ने अपने आप को पानी और धरती की पुत्री बताया है। तो दोस्तों धरती और पानी की पुत्री कोई होता थोड़ी ना है, वैसे मान लेते हैं ये अमूर्त विचार है एक प्रकार से, ये अमूर्त अमूर्त विचार है और एक लड़की ने अपने आप को डॉटर बताया है अर्थ और वाटर की, यानी कि पानी और पृथ्वी की पुत्री बताया। तो ऐसा दोस्तों होता नहीं, तो इसमें आप समझ जाएंगे ये पर्सोनिफिकेशन है, यानी कि इसमें जो है अर्थ को और वाटर को एक मानव की तरह दिखाया गया है। आगे देखते हैं, death lies his icy hands of kings, यानी जो डेथ होती है वो जो किंग्स होते हैं यानी राजा होते हैं उनको ठंडे हाथों से मौत आती है, उनको ठंडे हाथों से आती है, यानी कि ठंडे हाथों से मारती है। तो ऐसा नहीं होता दोस्तों कि मौत के भी हाथ होते होंगे, ये एक अमूर्त विचार है, मान के चलते हैं हमेशा, एक एक कल्पना है मात्र और कुछ नहीं है दोस्तों। आगे देख लेते हैं, the wind lies asleep in the arms of dawn, यानी कि सुबह मॉर्निंग, मॉर्निंग की सॉरी मॉर्निंग सुबह की बाहों में हवा सो सोती है, यानी कि कोई ऐसा थोड़ी ना होता कि सुबह जो होती है हमारी जो मॉर्निंग होती है उसकी बाहों में यानी उसके हाथों में गोद में कोई हवा थोड़ी ना सोती है, यानी कि हवा जो होती है इस प्रकार से इसमें जो मॉर्निंग को दर्शाया गया है उसमें एक आदमी की दर्शाया गया है, एक मनुष्य की दर्शाया गया है जिसकी गोद है और गोद में हवा सो रही है। तो दोस्तों ऐसा थोड़ी ना होता है कि सुबह की भी बाहें होती हूँ। तो दोस्तों इसमें एक प्रकार से अमूर्त विचार है। इस प्रकार से ये एक प्रकार से कहा जाए तो एक प्रकार से एक पोएम है, एक कवित्री की, एक, एक कवि की, एक कवि की एक रचना मान के चलो कि वह उसको इस तरह से दर्शाने की कोशिश कर रहा है कि जैसे कि सुबह की भी हवा हो, तो इस सॉरी सुबह की भी बाहें हों। तो दोस्तों इससे हम बड़े आसानी से पहचान सकते हैं पर्सोनिफिकेशन को, जिसमें आदमी की तरह बात, बात की जाइए हो अमूर्त विचार और निर्जीव वस्तु को। तो दोस्तों अगला देख लेते हैं, अगला क्या है। अगला आता है अपोस्ट्रोफ। दोस्तों इसमें ज़्यादा कुछ सोचने वाली बात नहीं है, अपोस्ट्रोफ सभी जानते हैं, अपोस्ट्रोफ का एक चिन्ह होता है, वो हम आपको बताते हैं अभी। इसके पहले डेफिनेशन पढ़ लेते हैं। An apostrophe in direct address to the dead, to the absent और ए पर्सोनिफाइड ऑब्जेक्ट और आइडिया। तो दोस्तों इसमें क्या होता है, इसकी पहचान क्या होती है? जब हम किसी निर्जीव वस्तु या अमूर्त विचार को संबंध संबोधित करें तो ऐसे अलंकार को अपोस्ट्रोफ कहते हैं। यानी जब हम संबोधन करते हैं, किसी को पुकारते हैं तो उसमें अपोस्ट्रोफ होता है। तो उसके बाद में उसकी पहचान क्या होती है, एक सिंपल सी पहचान होती है दोस्तों, उस पहचान को देख लेते हैं एक बार। इसकी पहचान होती है अपोस्ट्रोफ चिन्ह। दोस्तों जैसे कि आप देख पा रहे होंगे ये अपोस्ट्रोफ चिन्ह होता है। जब हम जिस किसी को पुकारते हैं तो उसके बाद ये चिन्ह लगाते हैं, तो जिसके पीछे ये चिन्ह लगा मिल जाए तो आपको दोस्तों ज़्यादा सोचने वाली बात नहीं है, अपोस्ट्रोफ, अपोस्ट्रोफ यानी कि बात को हम समझ जाएंगे कि अपोस्ट्रोफ चिन्ह लगा हुआ है, तो बस ये तो सभी को पता होगा लगभग, तो इसमें ज़्यादा कुछ ज़्यादा सोचने वाली बात नहीं है। मैं एक आध इसमें एग्जाम्पल दे देता हूँ फिर भी। O death where is they sit sitting. तो दोस्तों इसमें लगा हुआ है, बीच में आप देख रहे होंगे कि इसमें अपोस्ट्रोफ चिन्ह लगा हुआ है, तो बस इसमें पहचान जाएंगे कि ये अपोस्ट्रोफ यानी संबोधन figures of speech है। तो दोस्तों यह आपकी समझ में आ गया होगा। आगे बात कर लेते हैं दोस्तों। अंतिम ओनोमोटोपिया। ओनोमोटोपिया क्या होता है दोस्तों, इसको देख लेते हैं एक बार, डेफिनेशन पढ़ लेते हैं। Onomatopoeia is a figure of speech in which the sound suggests the sense of meaning. तो दोस्तों इसमें क्या होता है, इसमें किसी वस्तु, प्राणी या किसी प्राकृतिक वस्तु की जो ध्वनि आती हैं वे उसके अंतर्गत ओनोमोटोपिया के अंतर्गत आती हैं। अगर कोई कवि पोएट किसी ध्वनि का बोध करता है या यूँ कहें कि उनको किसी अपने पैराग्राफ में रखता है या अपनी पोएम में रखता है, तो हम समझ जाएंगे उसमें ओनोमोटोपिया है। तो दोस्तों आप इसमें देख लेते हैं, इसमें एग्जाम्पल देख लेते हैं कौन कौन से होते हैं। दोस्तों ये होते हैं जैसे चैटर करना, जैसे बकवास कहते हैं चैटर चैटर करना है, कैनॉन्स तोपों की सलामी है, मर्मरिंग बड़बड़ाना और बुलेट फायर करना यानी गोलियों की आवाज़। तो इस प्रकार से अगर किसी वस्तु की या किसी जीव जंतु की बातें या आवाज़ आती हैं तो दोस्तों वह आता है ओनोमोटोपिया यानी कि ध्वन्यात्मक अलंकार में। तो दोस्तों आप ये अलंकार के सभी वे आप समझ गए होंगे ध्यान से, एक दो बार आप वीडियो देखना तो आपकी समझ में आ जाएगा दोस्तों। दोस्तों अगर किसी वर्ड को पढ़ने में गलती हो तो उसके लिए माफ़ी चाहता हूँ, क्योंकि वर्ड क्या होता है जब हम पढ़ते हैं तो थोड़ा सा इधर उधर हो जाता है दोस्तों। तो प्लीज़ दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद आपका वीडियो देखने के लिए। दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक कीजिए और, और आने वाले वीडियो के लिए चैनल को ज़रा सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको आने वाली वीडियो मिलती रहे और साथ में बेल आइकन भी दबा लीजिए ताकि आपको नोटिफिकेशन प्राप्त होती है। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों वीडियो देखने के लिए।